हेलो दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पर CDSL Central Depository Service India Limited से रिलेटेड। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में लगभग 20% के आसपास 19% ये शेयर भागता हुआ नजर आया। क्या रीजन है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, क्या हमने इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करी थी तो उसे देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि CDSL जैसे ही मैंने यहाँ पर टाइप किया तो यहाँ पर 9 महीने पहले नहीं, कुछ दिन पहले ही यहाँ पर देखिए 9 महीने पहले ही अगर हम देखें तो, तो भी देख लीजिए टारगेट 2000 रुपये है ना, वो भी अचीव हो चुके हैं। और मुझे यहाँ पर याद है मैंने यहाँ पर इस शेयर से कुछ दिन पहले, एक आध महीने पहले भी यहाँ पर बात करी है, है ना। तो एक बार देख ले सेंट्रल है ना, एक बार यहाँ पर लिख देते हैं, वो उससे आ जाएगा शायद। तो ठीक है, कोई नहीं, है ना। CDSL से रिलेटेड हमने कुछ दिन पहले ही बात करी थी और वो भी बात करी है 9 महीने पहले, तो वो भी टारगेट हमारे अचीव होते हुए नजर आए। मैंने यहाँ पर ये इस पर्टिकुलर पीरियड में, हाँ वो ही 9 महीने हो गए, है ना, 1300 रुपये पे इस शेयर से रिलेटेड बातें करी थी और मैंने यहाँ पर बताया था कि इस शेयर में एक तेजी, तूफानी तेजी आएगी और वो तूफानी तेजी यहाँ पर देखने को यहाँ पर मिल चुकी है। उसके पीछे का रीज़न क्या था? उसके पीछे का रीज़न चार्ट था, है ना, और भी बहुत सारी चीजें थी, बट उससे रिलेटेड बातें करेंगे, जानेंगे, एक एक करके चीजों को जानेंगे, समझेंगे आगे का प्रोसेस क्या है, आगे क्या हो सकता है, वो सब चीजों से रिलेटेड बातें करेंगे, कंपनी से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor, channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको यहाँ पर सीखने को मिले, आपको वो चीजें मिले जो दूसरे लोग बताते नहीं हैं, ठीक है। दूसरे लोग आपको, आप जाओगे, ठीक है, बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग भी यहाँ पर है, स्टॉक मार्केट के दिग्गज, वो यहाँ पर आपको P ratio, R O C, R O E पढ़ाएंगे, पता ही नहीं क्या क्या पढ़ाएंगे, ठीक है, वो काम नहीं आने वाली, टू बी वेरी फ्रैंक नहीं आने वाली, ठीक है। जाके उन, अ, सीख लीजिए। जा एक पढ़ाई लिखाई अलग चीज़ होती है और प्रैक्टिकल चीज़ अलग होती है, दोनों को यहाँ पर अलग-अलग तरीके से बिहेव करना चाहिए करती है, तो उस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा, है ना। और जो पढ़ाई लिखाई के पीछे रहता है सीखने को मिलता है, बट यहाँ पर जो प्रैक्टिकल करता है वो उसे बीट कर देता है, हमेशा ये होता आया है और वो आगे भी होगा, क्योंकि प्रैक्टिकलिटी ही यहाँ पर, अ, हर जगह इंपॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिकल यहाँ पर सिखाते हैं, है ना। सीखने के लिए सबसे पहले तो वीडियोज़ है, वीडियोज़ को जाके देखेंगे समझ में आएगा। बाकी, अम, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए। Basic to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सब चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स, थ्री मंथ की होल्डिंग, होल्डिंग, प्रैक्टिस लर्निंग आपको मिलेगी, स्ट्रेटेजी यूज इन स्टॉक मार्केट, और कब लेना है कब बेचना है, सब कुछ यहाँ पर समझ में आता हुआ नजर आएगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। काम करना है तो भी इन नंबरों को नोट करके काम, काम कर सकते हैं एक बार। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज।
आप शेयर खरीदते हैं, राइट? शेयर खरीदने के बाद आपका डेटा कहीं ना कहीं तो रहेगा, कुछ ना को, कोई तो यहाँ पर डिपॉजिटरी है जो आपका सारा रिकॉर्ड रखती है, आप बेचते हो खरीदते हो इतने सारे, तो जो रिकॉर्ड रखती है ना वो यहाँ पर एनएसडीएल और CDSL रखती है, और CDSL उसमें सबसे बड़ा है, ठीक है। CDSL वो सबसे बड़ी चीज यहाँ पर आ, उन एनएसडीएल और CDSL में बात करें, CDSL सबसे बड़ा है और CDSL यहाँ पर मार्केट में भी लिस्ट है, एनएसडीएल अभी तक आया नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे is a part of the market infrastructure institution MMI MII और part of the capital market structure providing service of all market participant, exchange, clearing clearing corporation, depository participants, है ना, issue issuers and investor. It is a facility for holding of securities in the dematerialise form. Dematerialise form का मतलब क्या है कि जो फिजिकल होता था पहले, है ना, आपके पास जो पर्चे हुए करते थे इतने शेयर है, उनको डीमैटरियलाइज मतलब उन्हें इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में यहाँ पर चेंज कर दिया है, है ना। तो ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ये सारा का सारा डेटा अपने पास रखती है and then enabler for security transaction, है ना, तो सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन का ये पूरा डेटा को हैंडल करती है। तो ये अच्छा खासा है। और इसमें अकाउंट भी देखोगे तो यहाँ पर आप देखिए लगभग लगभग साढ़े ग्यारह, बारह लाख, बारह करोड़ के आसपास के यहाँ पर अकाउंट होने वाले हैं, यहाँ पर हो चुके होंगे लगभग बारह करोड़ तो, क्योंकि ये मार्च 2024 का डेटा और धीरे धीरे बढ़ ही रहा है और भारत को बहुत आगे जाना है इस पर्टिकुलर चीज में। इस चीज को आपको क्या है समझना है। मार्केट कैप की बात करें पच्चीस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, मिड कैप कंपनी बन गई है, बट ये आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बनेगी, एक लाख करोड़ तक भी जाएगी, इसमें कोई डाउट डाउट नहीं है, बट इसके लिए ये टाइम ले जाएगी कम से कम दस पंद्रह साल। पी की बात करें 59 का पी है, इंडस्ट्री का पी 34 का है, तो अब थोड़ा सा ध्यान रखिएगा चीजें क्या है। देखिए मैं हमेशा कहता हूँ पी वगैरह सीखने की जरूरत नहीं है, आर ओ सी आर ओ ई सीखने की जरूरत नहीं है। प्राइस बढ़ेगा तो अभी और बढ़ जाएगा प्राइस, है ना, दुगना हो जाएगा, चार हजार हो जाएगा, यही पी सौ का पहुंच जाएगा, ठीक है। तो प्राइस के बढ़ने और घटने से ही ये चीजें बढ़ती है। तो आपको बस देखना है कि आपका शेयर लिया तो प्राइस बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा, है ना, आपने अच्छी जगह पर लिया है कि नहीं लिया, ये चीजें आपको मैटर करती हैं। और ऐसा भी नहीं आपने लेके रख लिया और आपका प्राइस बढ़ ही नहीं रहा, आपके आपने चार साल दे दिए, पांच साल दे दिए, आप रुके पड़े हो, तो नहीं, आपने लिया तुरंत भागनी चाहिए चीजें। अगर भाग रही है that that that's the place जहां पर आपको पैसे बनेंगे, है ना, और सही टाइम पे एग्जिट करना है। तो पी रेशो की बात करें तो 50 नहीं देखना चाहिए, बट स्टिल भूलना भी नहीं चाहिए, महंगा है, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। आर ओ सी आर ओ ई काफी बेहतरीन है, दस का फेस वैल्यू है, बारह सौ अड़तालीस का इंट्रेंसिक वैल्यू है, डिविडेंड भी देती है, डेट फ्री शेयर है। और यहाँ पर आप देखेंगे सौ परसेंट का gross profit margin last quarter का था, सेल्स ग्रोथ अच्छी खासी थी और रिटर्न ऑन एसेट देखें तो वो भी अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न काफी बेहतरीन है। दो हज़ार सत्रह से जैसे ही शेयर आया तब से पीछे मुड़ के देखा नहीं है इसने, ठीक है। अब यहाँ पर ये शेयर 20% के आसपास भागा है, उसके पीछे का रीजन सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कंपनी यहाँ पर एक जुलाई को इनका इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से यहाँ पर क्या गए बंद के अड़तालीस घंटे के लिए यहाँ पर बंद करेंगे रहेंगे इनका जो ये चीज़ है, ठीक है ना। तो ये नॉर्मल लोगों के लिए, हमारे लिए नहीं है, बट उनके लिए है जो इनके कंपनी के अंदर काम करते हैं, ठीक है। दूसरी बात हम देखें तो ये कंपनी यहाँ पर यहाँ पर फाइनेंशियल रिजल्ट तो दिखाई दी है, साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये कंपनी बोनस से रिलेटेड बातें कर रही है। ये आपको आगे चल के यहाँ पर बोनस दे सकती है। यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा सा तो आपको समझ में आएगा। टू जुलाई है ना, यहाँ पर देखिए सेकंड ऑफ जुलाई को कंसीडर बोनस है ना, तो बोनस को यहाँ पर कंसीडर कर रही है, इस वजह से एक तेजी यहाँ पर पर्टिकुलर शेयर में होती हुई नजर आई है। और जब से शेयर हमने बताया है तब से लगभग लगभग शेयर में आप देखेंगे तो शेयर में एक अच्छी खासी तेजी अस्सी परसेंट की होती हुई नजर आई है। चलो वो छोड़ देते हैं, अब बात करते हैं थोड़ा सा आगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, कॉन्स बहुत कम यहाँ पर प्रॉज ही प्रॉज दिखाई देते हैं। इसके अलावा आगे चल के क्या हो सकता है, आगे चल के भी कंपनी यहाँ पर परफॉर्म करेगी। हो सकता है महंगाई की वजह से थोड़ा सा काफी टाइम तक कंसोलिडेशन पे जाए या थोड़ी बहुत गिरावट के बाद जाए, बट जब शेयर लॉन्ग टर्म के पर्पज से अगर बात करें, बात करें पाँच साल की, दस साल की, बीस साल की, this is the best stock जो आप एक्युमुलेट करके रख सकते हैं। सेल्स की बात करें तो देखिए लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है सेल्स, ये कि अच्छे सिग्नल है। यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, मार्जिन वगैरह अच्छे खासे कंपनी के आते हैं। सेल्स की बात करें कंपनी की सेल्स लगातार यहाँ पर 2013 में जहाँ इक्यानवे करोड़ थी वहाँ एट एट आठ सौ बारह करोड़ है। नेट प्रॉफिट इक्यावन करोड़ से तो चार सौ बीस करोड़ हो गया है। इसके अलावा रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, तेरह सौ करोड़ के रिजर्व्स है, है ना। तो रिजर्व्स बढ़ते हैं ना तो उसी के बेस पे बोनस मिलता हुआ नजर आता है। तो रिजर्व्स है कंपनी के पास इसलिए बोनस दे सकती है। वन रेशो वन तो मेरे को नहीं लगता देगी, बट हाँ अच्छा खासा वन रेशो टू या जो भी होगा वो यहाँ पर देखते हैं क्या देती हुई नजर आती है। डिविडेंड कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा देती हुई नजर आती है, हर साल डिविडेंड मिलता हुआ नजर आ रहा है। वर्किंग प्रोग्रेस यहाँ पर आप देखेंगे ग्यारह सौ करोड़ के आसपास, साढ़े ग्यारह सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। कैश भी कंपनी के पास तिरपन करोड़ का है, पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं और इंक्रीजिंग मैनर में अच्छी बात है। और यहाँ पर देखेंगे प्रमोटर्स की होल्डिंग तो यहाँ देखिए पंद्रह परसेंट है, है ना। एक साल के अंदर अंदर पाँच परसेंट बेच चुका है और वो कौन है, बीएसई लिमिटेड। एफआईज की बात करें, एफआईज ने वो होल्डिंग खरीदी है अठारह परसेंट है, डीआईज ने वो होल्डिंग खरीदी है इक्कीस परसेंट है। पब्लिक की बात करें पैंतालीस परसेंट के आसपास के यहाँ पर क्या है पब्लिक है और उसमें भी आ, पब्लिक ही नजर आती है, है ना। और पब्लिक ने यहाँ पर शेयर बेचे हैं पिछले कुछ टाइम में, खरीदे नहीं है, तो इस चीज को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और देखे जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है, कौन बाई कर रहा है कौन सेल कर रहा है। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, ठीक है। उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन ऑन करें, नंबर को नोट करें, काम करें साथ में, और साथ में यहाँ पर आप आ, कोर्स कर सकते हैं, सीख सकते हैं। अब बात करते हैं जब से यहाँ पर शेयर को बताया है अच्छी खासी तेजी हुई है, अस्सी परसेंट तक ये शेयर भागता हुआ नजर आया है। अब क्या है ना, अब तो यही तो क्वेश्चन होगा कि अब क्या। तो सबसे पहले यहाँ पर मुझे लगता है एक तेजी और शायद बीस परसेंट का लग सकती है यहाँ पर कल या परसों के अंदर अंदर, बट मेरे कहने पर किसी और के करने पर मत लीजिएगा, है ना। जैसे चीज़ें चलती है उसके अकॉर्डिंग, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ, बट चीज़ें नीचे भी आ सकती है, ठीक है ना।
और चीज़ें नीचे आती है तो क्या, तो देखिए बोनस आने वाला है, ठीक है ना। बोनस आने के बाद वहां पर फिर देखेंगे कि या तो उस उसके बोनस के बाद यहाँ पर तेजी आएगी, या बोनस आने के बाद क्योंकि शेयर भाग चुका है, ठीक है ना, तो एक गिरावट देखी जा सकती है उस केसेस में, ठीक है, एक गिरावट देखी जा सकती है, एक कंसोलिडेशन दे सक देखा जा सकता है, और कंपनी के रिजल्ट भी साथ साथ आ रहे हैं जो कि हमने यहाँ पर बातें करी है। तो यहाँ पर जैसे ही कंपनी के रिजल्ट आ जाएंगे, रिजल्ट कैसे आ सकते हैं, रिजल्ट दोबारा बेहतरीन आ सकते हैं, और कंपनी के अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो ये शेयर में एक और तेजी देखने को मिल सकती है, है ना। तो लॉन्ग टर्म के व्यू से तो मैं कह ही चुका हूँ कि यहाँ पर जैसे ही गिरावट हो तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी। शॉर्ट टर्म के व्यू से या मत देखिए शेयर को, ये शेयर ट्रेडिंग वाला नहीं है, ये शेयर इन्वेस्टिंग वाला है, है ना। तो मैं आपको आ, यहाँ पर ट्रेडिंग करने की वो नहीं कहूँगा, मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पर इन्वेस्ट करिए, है ना, जितनी गिरावट हो उस पर इन्वेस्ट करिए। और ये शेयर अभी तो महंगा हो गया है, बट जितना सस्ता हो जाएगा और उस टाइम लेंगे तो और पैसा बनाता हुआ नजर आएगा। सो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे, जितना सीखेंगे पैसा बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर नंबरों को नोट करिए, कोर्स साथ में काम करिए। Thank you so much, God bless.